आपके पास vivo v30 Pro है या फिर V30 है तो उसके अंदर sim इंसर्ट कैसे कर सकते हैं और उसकी sim की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। उसको करने के लिए सबसे पहले आपके पास sim इजेक्टर होना चाहिए, कुछ इस तरह से sim इजेक्टर। तो यहाँ पे आपको जहाँ भी आपकी sim लगी होती है यहाँ पे आपको डाल के ऐसे अंदर की साइड प्रेस करना होता है, सॉरी ऐसे करने के बाद इसको आपको बाहर की साइड खींच के निकाल लेना होता है। अब जो भी आपकी sim होगी यहाँ पे आपको इंसर्ट कर देना है कुछ इस तरह से। यहाँ पे करने के बाद आपको फिर से दोबारा से इंसर्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे जब करेंगे तो यहाँ पे आपका दोनों टावर आना चालू हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आपको ऐसे ओके कर लेना होता है, ठीक है। ऐसे जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे आपका सेटिंग खुल जाएगी और सेटिंग पे आपको ऐसे बैक कर देना है, वापस से जाना है आपको सेटिंग में। यहाँ पे आपको दिख जाएगा फर्स्ट नंबर पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, इस पे आपको चले जाना है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा sim card mobile network, इस पे आपको टैप कर लेना होता है। तो कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाता है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर पे दिख जाता है मोबाइल डाटा, यानी कि मोबाइल डाटा चालू करना है तो यहाँ से कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा नीचे एक साइड जाएंगे तो यहाँ पे आपको sim दिया जाता है कि आपको कौन से sim से कैसे करना है। जैसे कि इस पर मैंने टाइप किया तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से सेटिंग देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे आपको जो भी सेटिंग करनी है तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा रोमिंग, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। अगर आपको एक sim बंद करनी है डायरेक्टली यहाँ से बंद कर देंगे, ऑन करेंगे तो ऑन हो जाएगा। बाकी यहाँ पे कलर होता है, कौन से sim का कलर रखना है, जैसे कि मैंने ग्रीन कर दिया, ओके कर दिया तो आप ग्रीन शो करेगा। बाकी यहाँ पे नंबर होता है sim का, रोमिंग होता है, बाकी डाटा यूजेज होता है। ये डाटा यूजेज की अलग से वीडियो बना रखी तो आपको आई बटन में मिल जाएगी डेटा वार्निंग, डेटा लिमिट की। बाकी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा प्रेफरेंस नेटवर्क, अगर आपका फोर जी नेटवर्क है तो यहाँ पे आप जाके फाइव जी कर सकते हैं। बाकी ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क को भी आपको इनेबल करके रखना है। बाकी कभी कभी ऐसा होता है कि आपका फाइव जी नेटवर्क नहीं चलता तो यहाँ पे आपको जाना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा थ्री डॉट, इस पे जाकर रीसेट कर देना होता है। रीसेट करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी ये सेटिंग ऑन हो जाएगी फाइव जी वाली। बाकी ये वाला ऑप्शन को आपको दिख रहा होगा, इसको भी आपको इनेबल कर लेना होता है और यहाँ पे जाके इसको भी ऑन कर लीजिएगा। कभी कभी ऐसा होता है कि वॉइस ब्रेकिंग की प्रॉब्लम आती है तो इसको जाके आप ऑन कर लीजिएगा। करने के बाद यहाँ पे आपको दिख रहा है कैरियर वीडियो कॉलिंग, इसको भी आप इनेबल कर लेंगे। तो कुछ इस तरह से आप इसकी sim की सेटिंग कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे मोबाइल डाटा होता है, sim का होता है, कॉलिंग का होता है, जैसे भी आपको करना होगा यहाँ पे आप कर लेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।